नमस्कार दोस्तों, Mumbai के Atal setu पर फिर एक बड़ी घटना सामने आई है। राष्ट्रीयकृत बैंक के एक डिप्टी मैनेजर ने बीते सोमवार को Mumbai के ट्रांस हार्बर Atal setu से कूदकर जान दे दी। पत्नी का आरोप है कि वह काम को लेकर तनाव में थे। आत्महत्या करने की सूचना मिलते ही पुलिस तुरंत मौके पर पहुंची और शव को खोजने के लिए टीमें बनाई। आप सभी को बता दें, पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज की भी जांच की। इससे पता चला कि लाल ब्रेजा कार चला रहे व्यक्ति ने पुल पर कार रोकी और इसे उतरने के बाद उसने यह आत्मघाती कदम उठाया। सेवरी के सीनियर पीआई रोहित खोत ने कहा कि कार मृतक के नाम पर पंजीकृत थी। इसी आधार पर पुलिस ने मृतक के परिवार का पता लगाया। पत्नी का बयान दर्ज कर लिया गया है। उन्होंने बताया कि मेरे पति ऑफिस के काम को लेकर तनाव में रहते थे। वह विगत सप्ताह लोनावला गए थे। पति के आकस्मिक निधन से वह सदमे में है। पुलिस के अनुसार मृतक की पत्नी गृहिणी है और उनकी सात साल की बेटी है। पुलिस अभी भी शव बरामद नहीं कर पाई है। शव के तलाश के लिए कई टीमें बनाई गई है। इस काम में स्थानीय मछुआरों की मदद ली जा रही है। तो दोस्तों देख सकते हैं Atal setu पर इस तरह से जान देने की चौथी घटना है। अब तक आप देख सकते हैं चौथी घटना सामने आ चुकी है। धीरे धीरे Atal setu अब सुसाइड पॉइंट बनता चला जा रहा है। दोस्तों मैं हमेशा कहता हूं, जिंदगी में कितनी भी मुसीबत क्यों ना हो, कितनी भी तकलीफ क्यों ना हो, कितना भी काम का प्रेशर क्यों ना हो, लेकिन जिंदगी से हार नहीं मानना चाहिए। कभी भी जान देना सही सॉल्यूशन नहीं है। आप डटकर बल्कि उसका सामना करना चाहिए। Mumbai की सभी खबरें से जुड़े रहने के लिए वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।